हेलो स्टुडेंट्स तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कि जो क्लाश 10 में आपने पढ़ा हुआ है कुछ ट्रिग्नोमेट्रिक के इंपॉर्टेंट कॉंसेप्स जो कि अक्सर माइंड से निकल जाते हैं और छोटे-छोटे जो यही जो कॉंसेप्स होते हैं जो उटाता है वो होता है कि साइन की वैल्यूज या फिर जो यह टिग्नोमेट्रिक रेशियोज होते हैं इनकी वैल्यूज कैसे लॉण करनी होती है तो देखे अगर हम रेशियोज की बात करते हैं तो यहाँ पे सम्प्ली आपको क्या लॉन करना है 30 डिग्री 45 डिग्री सॉरी जीरो से स्टार्ट करते हैं तो 0 डिग्री 30 डिग्री 45 डिग्री 60 डिग्री और 90 डिग्री यह आपने लॉन कर लिया फिर आप कोई भी बड़ी से बड़ी वैल्यू फाइंट कर सकते हैं कैसे देखे बताते हैं तो यहां पे अगर हम लोग सिंप्ली साइन कॉस और 10 की कुछ लिख लेते हैं जैसे हमें सबसे जो लास्ट में चाहिए होता है वो होता है 90 डिग्री फिर 90 के बाद जो आता है वो है 60 डिग्री और 60 के बाद 45 डिग्री की वैल्यू चाहिए होती है फिर 30 डिग्री और फिर इसके बाद 0 डिग्री बस हमें ये इतनी वैल्यू अगर मिल गई sin cos 10 के terms में तो हम फिर बड़े से बड़ा value find कर सकते हैं तो यहां पर कुछ values के लिए हम लोग sin theta and then cos theta और इधर आ गया 10 theta अब देखिए बहुत easy है इसको learn करना, कुछ learn भी नहीं करना, एक बार आपने बस sin की value बैठा लिया दिमाग में सारा learn हो गया, देखें कैसे, sin 0 की जो value होती है, वो 0 होती है, sin 0 degree की value 0 होती है, sin 30 degree की value 0 से थोड़ी सी बड़ी, मतलब 1 by 2 होती है, sin 45 degree की value 1 by 2 में root लग जाता है फिर इस तरीक से sin 60 की value देखें, तो यहाँ पे root 3 आ जाता है, और upon में 2 यहाँ से कुछ इस तरीक से relate कर सकते हैं, sin 90 की value, क्योंकि 0 पे यह sin 0 हो रहा है, तो 90 पे तो 0 होगा नहीं, तो means 1 होगा, अब cos theta की value देखें कैसे find करें, तो theta 0 degree पे वही होगा, जो sin 90 degree पे होगा, तो means root 3 by 2, इसी तरीके से जो cos theta है, वो 45 degree पे वही होगा, जो sin theta 45 degree पे होगा, means sin theta और cos theta 45 degree पे same value consist करते हैं, अब देखें आगे, तो cos 60 degree का जो value होगा, वो sin 30 के equal होगा, means 1 by 2, और cos 90 का जो value होगा, वो sin 0 के equal होगा, means 0, तो अगर आप notice करें, तो यह देखें, हमने बस sin की value learn किया, और इसी का जो reverse process है, मतलब 1, root 3 by 2, 1 by root 2, और 1 by 2 और यहां से 0, यह reverse में हमने लिख दिया, तो हमें cos की value मिल गई, बट आपको एक चीज याद रखना है, कि यह जो आप 0, 30, 45, 60, 90, यह एक order में लिखेंगे तब ही, increasing order में, अगर आप 45 को बाद में 60 को पहले लिख देते हैं तो फिर आपका यह reverse order हो सकता है कि गड़बड हो जाए, तो इस बात का आपको ध्यान देना है, अब देखिए, 10 की value क्या होती है, तो आपने पढ़ा हुआ है, कि sin theta upon cos theta is equals to होता है, 10 theta, तो यहां से हम लोग 10 theta की value find कर सकते हैं, तो 10 theta क्या होगा, sin theta upon cos theta, मतलब 0 upon 1, 0 upon 1 की value, 0 10 theta 30 degree के लिए क्या होगा, तो 1 by 2 upon root 3 by 2, 2 से 2 cancel हो जाएगा, तो यहां आजाएगा, 1 by root 3, इसी तरीके से 45 degree के लिए देखिए, तो दोनों value same है, जब same value को divide करते हैं, तो आता है value 1, 10 theta 60 degree के लिए, root 3 by 2 upon 2, तो 2 से 2 कट जाएगा, तो root 3 यहां पे answer आजाएगा, इसी तरीके से 10 90 के लिए value देखिए, तो यह 1 upon 0 हो जाता है, और 1 upon 0 infinity होता है, बट यहां पे हम infinity नहीं लिखेंगे, क्योंकि यह term जो है undefined है, तो हम इसको undefined term लिखते है, infinity दूसरी चीज हो गई, और undefined term दूसरी चीज हो गया, कि यह भी define नहीं है, infinity का मतलब होता है कि बहुत जादा large है, वो infinity, मतलब हम जितना भी बड़ा number कहले, उससे और बड़ा, तो इसलिए, यहां पे हम infinity नहीं लिखेंगे, तो कभी भी आप infinity यहां पे नहीं लिखिएगा, ठेक है, तो यह कुछ values होगी, अब ऐसा तो नहीं है कि हमारे trigonometry, बस sin, cos, 10 से ही चलता है, नहीं, आप कहेंग यह हम लोग लिखते हैं, तो यहां से cos theta का एक table अगर हम लोग बनाया, तो इसका sin theta का जितना भी value उसका रैसी प्रोकल लिख देंगे, again इसी तरीके से sec theta जो होता है, उसको हम लोग लिखते है, one by cos theta, और अगर हम लोग देखें, तो एक बचा cot theta, तो cot theta को हम लोग लिखते ह क्योंकि मुझे तो नहीं लगता कि इसमें कुछ याद करने लायक है, और अगर जो चीज आपको लग रहे हैं, थोड़ी मुस्किल है, अगर आप questions को solve करते हैं, तो आप easily उसको tackle कर जाएंगे, और वो आपको question में बार बार repeat होगा, तो automatically learn हो जाएगा, मैंने भी कोई learn नही किया, जैसे इसे question करते हैं, दीरे-दीरे चीज़े learn हो गई, ठीक है, वैसे अभी मैं इसके questions नहीं करता हूं, कभी-कभी आ जाते हैं बीच में, मैं भूल जाता हूं, कभी-कभी, क्योंकि बहुत जादा revision में नहीं रहता, बट आपके syllabus में है, तो आप इसके बहुत सारे questions क solve करेंगे और आपको learn हो जाएगा, बहुत जादा कोई tension लेने वाली बात नहीं है, तो यहां तक की चीज़े अब आपको clear हो गई, अब देखिए, अब हमें क्या है, जैसा कि मैंने बोला, कि अगर आप इतना learn कर लिए, तो आपको sign, cos, ten, cot, sec, cosec, इन सारे की values अगर आपको sign 180 find करना है, या फिर sign 270 find करना है, या फिर something sign 75 find करना है, तो आप सारी values को find कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए एक चीज़ हमें और जान लेना है, कि देखिए, यह है एक quadrant, यहाँ पर अगर आप देखें, तो यह कुछ इस तरीके से होता है, A, S, T, C, अब इसको आप याद रख सकते हैं, कुछ relate करके चीज़ों को, तो कुछ चीज़ों से relate करके याद रख सकते हैं, आप, बाकी आपकी मर्जी है कि आप जैसे भी याद रख लें, बहुत जादा कुछ difficult हैं, यहाँ पर A, S, T, C, जो है, आप simply याद रख लें, यहाँ पर A का यह जो मतलब है, यह है all, यहाँ पर S का जो मतलब है, वो है for sign, यहाँ पर T का जो मतलब है, वो है for 10, और C का जो मतलब है, यहाँ पर है cause, यहाँ तक की चीज़े clear, अब देखे चलते हैं, आगे, और भी कुछ चीज़े जान लेते हैं, जैसे अगर आप देखें, तो जो कभी भी, अगर हम लोग 90 डिगरी के लिए, या फिर 270 डिगरी के यह जब भी हम कुछ add करते हैं, Cold करतें, 90 डिगरी में, तो वो ratios चेंज हो जाते हैं, अगर यह दोनोंगर चीज़े होई, तो इस case में, जो sine है, sine theta वो convert हो जाएगा cost theta में, अगर caused theta है, तो वो convert हो जाएगा, sine theta में, और अगर 10 theta है, तो वो convert हो जाएगा, तो यह आपको लर्ण रखना है कि कब जब 90 और 270 डिगरी होगा तब अब 90 और 270 डिगरी कब होगा देखे वह भी मैं बताता हूं अगर जैसे कि मुझे क्या करना है कि अगर मुझे सजैसे साइन 90 डिगरी की वैल्यू फाइंड करनी है फिर मैं कह सकता हूं कि सिम्पली ऐसे लिखते हैं कि साइन 90 डिगरी माइनस थीटा कॉस कि 90 डिगरी माइनस थीटा कि टेन 90 डिगरी माइनस थीटा ये 90 माइनस में हो गया अब सेम प्लस में भी तो 90 आता है तो यहाँ पे इसी तरीके से साइन 90 डिगरी प्लस थीटा साइन सौरी यहाँ पे cos आएगा तो cos 90 degree plus theta और यहाँ पे 10 90 degree plus theta अब इसी तरीके से मैंने बोला 270 के लिए भी तो देखे पहले हम लोग 90 minus और 90 plus के लिए देख लेते हैं जहाँ जहाँ पे 90 आएगा तो मैंने बता है कि अगर देखे sin 90 minus theta है तो अगर जब sin है तो क्योंकि यहाँ पे 90 है तो यह change हो जाएगा sin से cos में तो यहाँ पे यह आ जाएगा cos theta अब क्योंकि यह 90 minus theta है मतलब देखे यहाँ पे यह 0 degree होता है तो 90 और minus theta तो यह क्या हो गया यह first coordinate में सारी जो trigonometric issues होते हैं वो positive होते हैं कि जो cos theta value आएगा वो positive होगा इसी तरीके से cos 90 तो देखे 90 है तो cos change हो जाएगा sin में और यहाँ पे plus रहेगा क्यों क्योंकि all यहाँ पे क्या होता है theta होता है 90 minus theta के इसी तरीके से जो 10 है वो change हो जाएगा cot theta में और क्योंकि यह first quadrant में है तो positive होगा क्योंकि a का मतलब होता है all तो यहाँ तक की चीजे clear है अब देखे 90 plus theta तो इसको erase कर देते हैं हम लोग अब देखे 90 plus मतलब 90 और plus theta मतलब हमारा second quadrant में आ गया तो अब second quadrant में क्या होता है सिर्फ sign की values positive होती है मतलब यह वाला जो sign होगा वो positive होगा तो यहाँ से अगर हम लोग देखें तो sign 90 plus theta मतलब क्योंकि 90 है तो वो क्या हो जाएगा cos theta और क्योंकि sign है और sign positive होता है तो यहाँ पर कोई भी negative sign नहीं आएगा लेकिन अगर जो बचे हुए cos और 10 है तो देखे cos को हम लोग लिख सकते है minus sign theta और क्योंकि यह second quadrant में है और यहाँ पर सिर्फ sign positive होता है और यह क्या है cos है तो जब cos है यहाँ पर तो यह positive नहीं होगा जैसे कि sign था तो यह positive आया बट cos है तो नहीं आएगा 10 है तो नहीं आएगा तो 10 का हो जाएगा cot theta तो यहां तक की चीज़े clear हो गई अब इसी थारीके से सेम एकदम हम देखें तो 270 plus और 270 minus theta के लिए भी यह जो ratios होते हैं वो sign से cos, cos से sign और 10 से cot में change हो जाते हैं तो देखें उसको भी हम लोग देख लेते हैं तो आयोब की इतनी चीज़े आपने note कर लिया होगा या अगर आपने note नहीं किया है तो please उसको कर लिजे note क्योंकि यह बहुत ही important चीज़े हैं यह एकसर दिमाग से उतर जाते हैं confusion आ जाता है कि sign यहां पे होगा यहां पे होगा तब positive होगा तो इसलिए अब कभी भी आप ध्यान रखेगा कि sign अगर हम लोग यहां से देख रहे है second coordinate में तो sign हमेशा इधर वाला लेंगे कि इधर वाला sign है तो result positive आएगा और इधर कोई minus नहीं है बस मैंने समधाने के लिए लिखा हुगा तो sign 90 अगर हम लोग आगे चलें तो देखे इसी तरीके से आता है sin 270 माइनस थीटा cos 270 माइनस थीटा 10 270 माइनस थीटा और जी तरीके से is sin 270 प्लस थीटा cos 270 प्लस थीटा तो अब देखे जैसा कि बताया मैंने कि जो sin cos 10 होता है वो 90 और ये 270 के लिए sin cos में cos sign में और 10 कॉट में चेंज हो जाता है अब हमें बस ध्यान देना है कि positive कहां लगेगा negative कहां लगेगा तो देखे सबसे पहले चीज़ कि जहां जहां पर आप sign है अगर यहां पर sin 270 माइनस थीटा है तो 270 माइनस थीटा है तो आप सबसे पहले चीज़ецब करेंगे कि किस कॉटरेंट में आता है तो देखे 270 माइनस थीटा का नहां प्यार है, मतलब 90, 180, 270, और यह क्या है, 270-theta, मतलब हम minus, मतलब इधर के साइड या रहे है, मतलब हम 3rd quadrant में आ रहे हैं, तो 3rd quadrant में only 10 की value होती है, वो positive होती है, तो यहां से 10 270-theta है, वो cot theta हो जाएगा, क्यों? क्योंकि 270 इसलिए 10 cot में change हो जाएगा, और क्योंकि यह 3rd quadrant में 10 positive होता है, इसलिए cot की value positive आएगी, बाकि जो बचे हुए है, देखे, cos यह minus sin theta हो जाएगा, और sin जो है, वो minus cos theta हो जाएगा, क्यों? क्योंकि 3rd quadrant में सिर्फ जो 10 की value होती है, वो positive आती है, बाकि सारे की negative आती है, तो यहां तक की चीज़े आपको clear हो गई है, चलिए, आगे चलते हैं, अब देखे, यहां पर 270 plus theta, तो हम 270 पर यहां तक आगे, अब plus theta जबाएगे, तो यह तुरंत हम आ जाएगे 4th quadrant में, और यह जो 4th quadrant है, इसमें cos की value सिर्फ positive होती है, तो cos 270 plus theta जो है, क्योंकि cos है, तो sine में, और theta, क्योंकि कोई भी यह जो cos होता है, 4th quadrant में, वो positive होता है, तो इसलिए, sine theta, बाकि जो बचे होए है, वो minus cos theta, sine 270 plus theta, जो है, वो minus cos theta, और 10 270 plus theta, 10 change हो जाएगा cot में, और 270 plus theta, ठीटा, और क्योंकि यहां यह 10 जो है, वो change हो जाएगा minus में, क्योंकि 4th quadrant में, only cos की value positive होती है, तो 10 तो negative होगा, तो इसलिए, हमारा यह जो सारी values है, वो आ चुकी है, और आप देख रहे हैं, कि आप इस तरीके से, अगर हमें, जैसे माल, यह simply find करना है, sine 45, तो हम इसको 90 minus 45 लेख सकते हैं, इस तरीके plus क्या होगा, 180 minus 180 plus क्या होगा, इन सारे के लिए आपको करना है, तो देखे, आप इतने को note कर लिए, या फिर मैं इधर समझाता हूँ, क्योंकि इधर अभी हमारे पास space बचा होगा है, तो थ्वासा इधर के भी space को use कर लेते हैं, नीचे भी space है, वहाँ पे भी use कर लेते है अब देखे, ये तो था 90 और 270 के लिए, लेकिन अगर हम लोग बात करें, ये हो गया 90 और 270 के लिए, लेकिन अगर हम बात करते हैं, 180 और 360 डिगरी के लिए, तो ये जो 180 और 360 डिगरी के लिए, इसमें कोई भी जो trigonometric ratios होते हैं, वो change नहीं होते हैं, अगर यहाँ पे sin theta है, तो ये cos theta ही रहेगा, और अगर ये 10 theta है, तो ये 10 theta ही रहेगा, कुछ भी change नहीं होगा, ठीक है, बस जो change आएगा, वो इसके symbol में आएगा, sign में आएगा, ठीक, तो चलिए, देख लेते हैं, अगर हम बात करें, sin 180 minus theta, cos 180 minus theta, 10 180 minus theta, तो यहाँ पे देखे, यहाँ पे 180 minus theta यूज हुआ है, मतलब कि हम यहाँ 180 आए और minus theta, मतलब second quadrant, second quadrant में sin positive होता है, तो यहाँ पे sin 180 minus theta, क्योंकि sin positive होता है, तो sin 180 minus theta देखे, अगर 270 था या 90 था, तो sin cos में change वह रहाए था, बट यहाँ पे नहीं होगा, तो यहाँ पे यह sin theta ही रहेगा, और क्योंकि यह जो हमारा second quadrant है, इसमें sin positive होता है, तो यह sin theta आ जाएगा, इसी तरीके से, अगर हम cos देखें, तो यह क्या है, यह हमारा second quadrant में आ रहा है, और second quadrant में cos positive नहीं होता है, तो minus cos theta, सेम इसी तरीके से minus 10 theta, क्योंकि, जो second quadrant है, उसमें सिर्फ sin, A, S, T, C, all sin 10 cos, तो इसलिए, यहाँ पे यह minus 10 theta आएगा, तो यहाँ तक की चीज़े clear, सेम इसी तरीके से plus के लिए भी देख लेते हैं, तो sin, यह sin 180 degree plus theta, cos 180 degree plus theta, और 10 180 degree plus theta, अगर देखें हम लोग, तो यह 180 plus theta, यह थोड़ा सा इसको erase करते हैं, 180 को समझने के लिए, तो देखें, यह 180 यहाँ से यहाँ तक, और क्योंकि plus theta है, मतलब हम लोग third quadrant में आगें, और third quadrant में सिर्फ 10 positive होता है, तो यह जो 10 है, यह positive होगा, इसका मतलब 10 जो है, वो 10 theta ही रहेगा, क्यों? क्योंकि 180 है, 180 में 10 cot में नहीं change होता, तो इसलिए यहाँ पे 180 plus theta, 10 theta आएगा, लेकिन cos और sin की values negative हो जाएंगे, तो यहाँ पे minus sin theta और यहाँ पे minus cos theta, यह आ जाएगा, तो यहाँ तक की चीज़ें आपको उमेद करता हो कि clear होगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा कोई इसमें दिक्कत नहीं आने वाली है, यह बहुत ही easy topic है, इतना ज़्यादा कुश है, आपने पढ़ा भी होगा इस चीज़ को, बस एक revision कर रहे हैं हम, तो इसलिए आपको यह साथ चीज़ एकदम बिल्कुल clear होगी, अब देखे 180 के लिए थो हमने कर लिया, 360 के लिए भी देख लेते हैं, तो यहाँ पर हमारे पास था हुआ सा स्पेस है, तो हम देखें यहाँ पर लिख सकते हैं, साइन, 360 प्लस, सौरी, पहले माइनस के लिए करते हैं, छोटी वैले उसके लिए, तो 360 माइनस थीटा, साइन, अब यहाँ पर आएगा कॉस, तो कॉस, 360 डिगरी माइनस थीटा, और 10, 360 डिगरी माइनस थीटा, इसी तरीके से, प्लस के लिए भी देख लेते हैं, तो साइन, 360 प्लस थीटा, कॉस, 360 प्लस थीटा, और 10, 360 प्लस थीटा, अब देखें, इन सारे के वैल्यूस क्या होगे, सबसे पहले, 360 माइनस थीटा, तो 360 यहाँ पे, और माइनस थीटा करेंगे, मतलब फोर्थ क्वाडरेंट में आएगा, कि आपको बहुत ज़्यादा कोई confusion हो रही है, 270 डिगरी, और यह 360 डिगरी, अगर पूरा यहाँ से चल करके यहाँ आजाते हैं, तो, और 360 माइनस कहाँ आएगा, इस फोर्थ क्वाडरेंट में आएगा, और फोर्थ क्वाडरेंट में यहाँ पे देखें, तो यह सी का मतलब होता है कॉस, तो मतलब जो कॉस है, वो से कॉस में कनवर्ट नहीं होगा, लेकिन अगर यहीं पे 190 या 270 होता, तो ज़रू हो जाता है, जैसा कि हमने यह 90 और 270 के लिए करके देखा है, तो यहाँ तक की चीज़े क्लियर, अब 360 प्लस थीटा के लिए देखें, तो यह 360 प्लस थीटा का मतलब कि हम लोग फिर्स्ट देखें, अगर इसी को हम लोग रेडियांस में लिखना चाहें, तो इस 360 को ही हम लोग क्या लिखते हैं, कुछ थोड़ा सा स्पेस चाहिए होगा, देखता है, देखते हैं कहां पे स्पेस मिलेगा, ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम देखें, तो कुछ नोट करने लाइक हमा जो साइन कॉस टेन 360 प्लस थीटा है, तो हम लोग इसी को ऐसे भी लिख सकते हैं, साइन 2 पाई प्लस थीटा, मतलब इसके लिए क्या होगा, साइन थीटा, सिम तरीके से 10 2 पाई प्लस थीटा होगा, तो भी साइन थीटा, और अगर कॉस टू पाई प्लस थीटा होगा, तो यह cos theta और 10 2pi plus theta होगा तो यह 10 theta आएगा अब इस 2pi को अगर हम लोग replace कर दें इस 2pi को अगर हम replace कर दें 2npi से जहां पर यह जो n है वो belong करता है natural number से तो अगर कुछ भी हो जैसे कभी sin 360 plus theta हो या फिर sin 720 plus theta हो कुछ भी हो मतलब 2npi के terms में अगर हो तो हम लोग कहेंगे कि यह values जो होगी simply sin theta या cos theta या 10 theta होंगी तो यह एक थोड़ा सा कुछ important point था जो कि आपको learn करना था क्योंकि यह चीज जो है कभी भी पूछ देता कि कुछ value देगा जैसे simply आप अगर आपसे कह दें कि sin 720 theta की value क्या होगी तो sin 720 theta को हम लोग लिख सकते हैं sin 2pi नहीं हम इसको लिख सकते हैं 4pi प्लस 0 degree क्यों? क्योंकि देखिए 720 का मतलब क्या हो गया? 4pi और प्लस 0 तो इसकी value simply sin 0 के equal होगी और जो sin 0 होता है वो 0 आता है तो इसकी value 0 होगी तो इसलिए बहुत बड़ी value देख करके आपको घबड़ाना नहीं है बहुत easy है तो I hope कि इन सारे जो ratios मैंने बता हैं इससे आपको बहुत सारे questions में help मिलेगी और अगर आपको लगा कि ये topic जो है आपके लिए थोड़ा सा कुछ help करेगा आगे या फिर अभी help कर रहा है आपके किसी काम आया ये वीडियो तो आप इसको like करें और अपने friends को जिनके काम किये चीज़ है या फिर जो पढ़ाई करते हैं उनको share करें इस चीज़ को तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में इसी तरीके से कुछ अच्छे important topic के साथ कुछ अच्छे tricks के साथ तब तक के लिए जैहिन बने मात्रम